हेलो गाईज मैंने में इशकार्थिक और आज की वीडियो में हम बात करेंगे राउंड 2 L बीबी की वाइन्स, फैजल सिद्की और एलविस यादो के बारे में और शुरूआत करते हैं फैजल सिद्की से तो जैसा कि मैंने मेरी पिछली वीडियोस में कवर किया था कि फैजल सिद्की के उपर ऐसी डटेक परमोट करने के ऐलिगेशन लग रहे हैं तो ये ऐलिगेशन दिल्ली से बीजेपी के स्पोक परसन तेजंदर पाल सिंग बगाने लगाने लगाए थे और इसके बाद NCW की चेयर परसन रेखा सर्मा जी ने उस वीडियो पर स्ट्रिक्ट एक्षन लेते हुए टिक्टोक इंडिया और माराष्टर के डीजीपी को लेटर लिखा था कि इस पर स्ट्रिक्ट एक्षन लिया जाए तो अभी इसके बारे में एक ब्रेकिंग न्यूज आई है कि फैजल सिदिकी का टिक्टोक अकाउंट बैन हो चुका है जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं उनके अकाउंट पर लिखा रहा है तो अब उनका टिक्टोक अकाउंट वापस आएगा या नहीं इसके बारे में अभी कोई अपडेट नहीं है जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट आता है तो मैं आपको अपने चैनल पर तुरंट अपडेट दे दूँगा तो उसके लिए आपने अगर चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्राइब कर लेना तो आप बात करते हैं नेक्स्ट स्टोरी के बारे में तो आज बुहनबाम ने अपने इंस्टाग्रम स्टोरी में अपने न्यू सोंग के बारे में बात करते हुए ये पोस्ट किया जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो और आप बात करते हैं राउंड टू एल के बारे में तो आज राउंड टू एल के मेंबर नाजी मैंबद ने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी में न्यू वीडियो के बारे में बात करते हुए लिखा कि आज उनको सब roast कर रहे हैं लेकिन round 2L एक जमाने से TikTok को roast करता आ रहा है time लेंगे क्योंकि इस बार बहुत सही से लेंगे और आपकी support की जर्रत है तो support करना तो इस बार round 2L कुछ special तरीके से roast करेंगे TikTokers को तो उनकी वीडियो का wait करते हैं और देखते हैं वो क्या दमाका लेके आते हैं और finally आज एलवी शादा उन्हें अपने second channel जहां पर TikTok roast वीडियो डाला था जिससे TikTok versus YouTube की सारी controversy क्रियेट हुई थी उसी channel पर next वीडियो का topic reveal कर दिया है तो इसके बारे में बात करते हैं उन्होंने अपने Instagram story में ये post किया तो बस यार आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like जरूर करना और चैनल को subscribe नहीं किया तो दोस्तो चैनल को subscribe जरूर से कर लेना मैं मिलता हूँ आपसे next वीडियो में दोस्तों सब्सक्राइबाब इसके ये कार चैनल को राहिए